नमश्कार किसान भाईयों जैसे कि आप लोग पिछले कुछ महा से हमारे एड़टीजमेंट में देख रहे होंगे कि हम लोग ताइवान की वैराइटी पर काम कर रहे हैं क्योंकि ये भारत वर्ष में रेवल्यूशन लेकर आने वाली है इसका कारण है इसका साइज इसका स्वाद और इसका भारी मात्रा में फल कर आना आज मही महा है और मैं आप लोग के सामने ताइवान पिंक के वैराइटी की ग्रोध दिखाना चाह रहा हूं जो सिरफ 6 महीने पुराना पोधा है हम लोग हाई डैंसिटी और अल्ट्रा हाई डैंसिटी को परमोट कर रहे हैं तागि किसान भारी मात्रा में लाब कमा सकें उन्हें बहुत लंबा इंजार ना करना पीने फल देता है अंदर से हलका सा गुलाबी होता है बहुत स्वीट है टेस्ट में तो आप यह देख सकते हैं छोटा फल काटकर कोशिश भी करेंगे कि इसमें अभी रंग आ पाया या नहीं हाला कि थोड़ा बड़ा पोधा हो जाता है तभी रंग आ पाता है आप यह दे परकीरिया पिछले दो महां से जारी है तो 12 महीने हम लोग इस से आम दनी ले सकते हैं इस वाराइटी से 가 कि देख सकते हैं सिरफ 6 महा का पोधा है मात्र 6 महा आ कि देखे कलिया कि कलियों की संख्या का कली फूल फल और दो महीने बाद यह मारकीट में जाने के लिए तयार है और यह अभी तीन बाई तीन फिट पे ही पोधा लगाया हुआ है तो आप देख सकते हैं हम आप सभी लोगों से कहते हैं कि पहले वर्ष हम लोग फल नहीं लेंगे नहीं लेना चाहिए लेकिन अगर लेना चाहें तो यह संख्या इस तरह से होगी फलोगी औ और हम यह कहते हैं कि आप एक वर्ष में 5 किलो फल दूसरे वर्ष में 10 किलो और तीसरे वर्ष में 20 किलो फल ले सकते हैं तो यह संख्या देख के आपको अनुमान लग गया होगा कि हम तीन साल के बाद एक पोधे से 50 किलो भी ले सकते हैं अगर मात्र 20 किलो फल हम एक पोधे तो 36,000 किलो फल हम एक एकड़ से ले सकते हैं और आज के समय में बाजार का जो रेट है वो 60 रुपया 70 रुपया होलसेल आधा किलो के आसपास के मुरूद का तो अगर 60 रुपया आ रहा है होलसेल और 30,000 किलो भी फल मिलता है 36,000 और घटा दीजे आप सिरफ 30,000 किलो 60 रुपय में 18,000 रुपया होता है 3,000,000 रुपया और घटा दीजे खर्चों का तो हम 15,000 रुपय तक का प्रोफिट ले सकते हैं तो जो प्रगतिशील किसान है उन सभी लोगों का मैं आवाहन करता हूं विर और गैनिक के तरफ से के मित्रों आईए हम लोगों से जुड़िए भोध अच्छी वेराइटीज हम आप लोगों को दे रहे हैं जो भविश्य में भोध अधिक लाप देने वाली हैं इसी शुबकामना के साथ के किसान की इंकम दोगनी नहीं आने वाले वर्षों में 10 गुनी होगी मैं राजिव सिंग आप सभी लोगों को शुबकामना देता हूं वंदे मातरम जैहिंद